नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel तैयारी GK पर। दोस्तों आज 13 जुलाई Airforce एक्स और वाई ग्रुप का सेकंड शिफ्ट का एग्जाम समाप्त हो चुका है और इस शिफ्ट के जितने क्वेश्चन मुझे मिले हैं मैं वो सभी क्वेश्चन इस वीडियो में लाया हूं और ये 100% रियल क्वेश्चन है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखना। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन कर लेते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया था एग्जाम में। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है तो कितना होता है? 6 वर्ष। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल 6 वर्ष होता है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 कर लेते हैं। क्या पूछा गया था, जोग जलप्रपात कहाँ पर है? तो ये कहाँ पर स्थित है? ये है कर्नाटक में। जोग जलप्रपात ये कर्नाटक में स्थित है। तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 कर लेते हैं दोस्तों, नंद वंश का संस्थापक पूछा गया था, तो ये कौन है? सम्राट महापद्म नंद। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 कर लेते हैं। बेरी बेरी रोग किसकी कमी से होता है? तो दोस्तों बिल्कुल इजी क्वेश्चन आया था, ये होता है विटामिन बी की कमी से। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग होता है। तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 कर लेते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया था, सीबीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो सीबीआई का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 कर लेते हैं। क्या पूछा गया था, 2010 कॉमनवेल्थ खेलों का आयोजन कहाँ किया जाना तय हुआ था? तो इसका सही आंसर था आपका दिल्ली। तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 7 कर लेते हैं। ये इंग्लिश से क्वेश्चन पूछा गया था, चूज the misspelled word, यानी कि दोस्तों इसमें बताना था कि कौन सा वर्ड गलत है। ऑप्शन दिया हुआ है disparity, illusion, middle and inevitable. तो दोस्तों इसमें से गलत वर्ड है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि डिस्पैरिटी, ये आपका सही आंसर था। और दोस्तों डिस्पैरिटी का मतलब होता है असमानता, और यहाँ देखिए आप लोग इल्यूजन, इसका मतलब होता है माया भ्रम, और यहाँ पर देखिए मिडिल, मिडिल का मतलब होता है मध्य। तो दोस्तों चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 8 कर लेते हैं। एंटोनिम पूछा गया था इम्बेलिस का, तो इम्बेलिस का मतलब होता है किसी चीज़ को सजा देना, तो इसका उल्टा हो जाएगा डिसफिगर, यानी कि इम्बेलिस का एंटोनिम हो जाएगा डिसफिगर, यानी सजे हुए को बिगाड़ देना। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 कर लेते हैं। वन वर्ड से पूछा गया था question, one word substitution question क्या था, अ वेल एक्सपीरियंसेड पर्सन। तो दोस्तों इसका मतलब होता है एक तरह से अनुभवी व्यक्ति, तो इसका वन वर्ड हो जाएगा आपका, यानी कि इसका सही आंसर था आपका विटरन। विटरन मतलब होता है अनुभवी व्यक्ति। तो दोस्तों चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर 10 कर लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 10 कर लेते हैं। सिनोनिम पूछा गया था जेस्ट का। जेस्ट का मतलब होता है उत्साह। जेस्ट का मतलब क्या होता है? उत्साह होता है। तो दोस्तों इसका सिनोनिम हो जाएगा प्लेजर, यानी कि खुशी, उत्साह या खुशी। ओके, तो दोस्तों चलिए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 कर लेते हैं। एडजेक्टिव पूछा गया था गोल्ड का। तो गोल्ड का क्या होता है एडजेक्टिव? गोल्डन होता है। आपका सही आंसर था गोल्डन। क्वेश्चन नंबर 12 कर लेते हैं दोस्तों, और ये आपका रीजनिंग क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन क्या था? 1 8 27 64 डैश डैश डैश, यानी कि 64 के बाद कौन सी संख्या आएगी। तो देखिए दोस्तों इसमें क्या किया गया है, इसमें किया गया है 1 का क्यूब किया गया है तो कितना होता है 1, और 2 का क्यूब करेंगे कितना होगा 8। इसी तरह आप 3 का क्यूब करेंगे कितना होगा तो 27 आ जाएगा। ओके, और 4 का क्यूब करेंगे कितना आएगा 64। इसी तरह दोस्तों 5 का क्यूब करेंगे तो कितना आ जाएगा 125, यानी कि 5 का क्यूब 125 होता है। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन पूछा गया था एक मैथ का, क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन क्या पूछा गया था? Simplify the following. Question दिया था 171 भागे 19 गुणे 9, यानी कि दोस्तों ये बोर्ड मास का क्वेश्चन है। आप लोग ने बोर्ड मास तो पढ़ा ही होगा। ये तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है दोस्तों। इसमें करना क्या था, इसमें करना ये था कि 171 में 19 से भाग देना था। तो कितने बार में चला जाएगा, तो ये 9 बार में जाएगा, और यहाँ पे 9 है मल्टीप्लाई देखिए आप लोग, तो 9 गुणे 9 बराबर कितना हो जाएगा 81। तो दोस्तों आपका सही आंसर था 81। तो दोस्तों चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 देख लेते हैं। ये भी बिल्कुल इजी क्वेश्चन पूछा गया था। 10 45 का वैल्यू पूछा गया था, यानी कि 10 45 का क्या मान होता है। तो दोस्तों ये तो सबको पता होगा, 10 45 का मान होता है 1, 10 45 का मान 1 होता है। तो दोस्तों ये रहे सेकेंड शिफ्ट के क्वेश्चन। और दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दो जिनका आगे एग्जाम है, वो लोग जरूर देखें इस वीडियो को, क्योंकि क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं। और दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.